पंजाबी सिंगर और कांग्रेस नेता सिद्धू मूसेवाला की हत्या से पंजाब की राजनीति गरमाई हुई है। इस हत्याकांड ने पंजाब के पुराने जख्मों को भी जिंदा कर दिया है। इससे पहले भी लाखों लोगों के दिलों पर राज करने वाले कलाकारों की हत्या हो चुकी है। पंजाब के क्रांतिकारी कवि अवतार सिंह संधू उर्फ पाशा की सैंतीस साल की उम्र में हत्या कर दी गई थी। 1978 में जालंधर के तलवंडी सलेम गांव में खालिस्तानी आतंकवादियों ने पाश की हत्या कर दी थी। 23 मार्च यानी भगत सिंह को जिस दिन फांसी दी गई थी, उसी दिन खालिस्तानी आतंकवादियों ने गोली मारकर उनकी हत्या कर दी थी। 1978 में पंजाब के मशहूर गायक अमर सिंह चमकीला और उनकी पत्नी अमरजोत की हत्या कर दी गई थी। मात्र 27 साल की उम्र में अपराधियों ने चमकीला को मौत के घाट उतार दिया था। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक 8 मार्च 1978 को जब वो अपनी गाड़ी में पत्नी के साथ कहीं जा रहे थे, उस वक्त उन पर हमला हो गया था और अपराधियों ने उन्हें गोली मार दी थी। उनकी मौत की गुत्थी अभी तक नहीं सुलझ पाई है। 1980 के दशक में जब अन्य कलाकारों के गीत रोमांस और वीरता पर केंद्रित थे, चमकीला ने अपने गानों के जरिए ग्रामीण पंजाब के लोगों की समस्याओं को उजागर किया। उन्होंने अपने गीतों के जरिए नशीले दवाओं के दुरुपयोग, शराब, विवाहेतर संबंधों के मुद्दों को प्रमुखता से उठाया। Bollywood एक्टर धर्मेंद्र के चचेरे भाई वीरेंद्र सिंह देओल की साल 1978 में हत्या कर दी गई थी। 40 की उम्र में देवेंद्र को शूटिंग के दौरान गोली मार दी गई थी। एक ही साल में तीन कलाकारों की हत्या में पंजाब दहल उठा था। लोकप्रिय पंजाबी गायक दिलशाद अख्तर की उन्नीस सौ छियानवे में गुरदासपुर गांव में एक शादी समारोह के दौरान कथित तौर पर हत्या कर दी गई थी। साल 2018 में पंजाब के चर्चित गायक परमीश वर्मा पर मोहाली में हमला हुआ था। इस हमले में परमीश बाल बाल बचे थे। गोली परमीश के घुटने में लगी थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक परमीश वर्मा पर यह जानलेवा हमला फिरौती के लिए किया गया था। इस हमले का आरोप गैंगस्टर दिलप्रीत बाबा पर लगा था, जिस पर केस भी चल रहा है।